नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sight and Vision the Learning में। मैं बृजलाल हर सप्ताह की तरह आज एक नए वीडियो लेके उपस्थित हूँ। आज के वीडियो में हम मल्टीप्लिकेशन के टू सम्स करेंगे और कोशिश करेंगे कि दोनों क्वेश्चंस को हम रिपीट करें और रिपीट करके रूल्स को समझने और अप्लाई करने का अभ्यास करें। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो जिसमें हम थ्री डिजिट नंबर को टू डिजिट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और धीरे धीरे जो डिफिकल्टी लेवल है क्वेश्चंस का उसको बढ़ाते रहेंगे। तो हमारा पहला जो सवाल है वो है 432, 432 मल्टीप्लाई बाय 34। ये हमारा पहला क्वेश्चन है। हम अबेकस पे चलते हैं। अबेकस पे सबसे पहले हम लिखेंगे 432 और क्या लिखना है हमें 34। तो मल्टीप्लिकेंट है हमारा 432 और जो मल्टीप्लायर है वो है 34। तो सबसे पहले हम दोनों जो मल्टीप्लायर और मल्टीप्लिकेंट के डिजिट्स हैं उनको काउंट करेंगे। वो है 1 2 3 4 5। तीन मल्टीप्लिकेंट्स में, मल्टीप्लिकेंट में थ्री डिजिट्स हैं और टू डिजिट्स जो है वो मल्टीप्लायर में है। दोनों को काउंट करके डिजिट्स हो जाते हैं फाइव। तो वन प्लस करके हम सिक्स्थ कॉलम से लिखना शुरू करेंगे। One two three four five six. Six से हम मल्टीप्लिकेंट को लिखना शुरू करेंगे। फोर हंड्रेड फिफ्थ कॉलम में आ जाएगा थ्री और फोर्थ कॉलम में आ जाएगा टू। मल्टीप्लाई बाय करना है थर्टी फोर से, तो एक्सट्रीम लेफ्ट में हम जाके लिखेंगे थर्टी फोर। तो सबसे पहले पहली बात तो यह हो गई कि दोनों कॉल, दोनों डिजिट्स को काउंट किया, उसमें वन प्लस करके दोनों डिजिट्स को अबेकस पर सेट कर लिया, बीड्स को सेट कर लिया। उसके बाद सेकंड थिंग जो है वो आपने ध्यान देनी है कि अब जब मल्टीप्लाई हम करेंगे तो मल्टीप्लायर का जो हाईएस्ट यूनिट है उससे मल्टीप्लिकेंट के लोएस्ट यूनिट को मल्टीप्लाई करते हैं। तो 34 का हाईएस्ट यूनिट है, टेंस में है 3 और मल्टीप्लिकेंट का जो लोएस्ट यूनिट है वो है 2। तो 3 से 2 को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्रू टू, थ्री टू जा सिक्स। तो 6 को हम 6 ना लिख के क्या लिखते हैं, जीरो सिक्स लिखते हैं। जीरो सिक्स लिखते हैं तो जीरो सिक्स जो हंड्रेड कॉलम है उसमें आएगा जीरो और टेंस कॉलम में आएगा सिक्स। उसके बाद हम, अब हमने थ्री से टू को मल्टीप्लाई कर लिया, अब हम फोर से टू को मल्टीप्लाई करेंगे, फोर टू जा एट। तो एट लिखने के लिए जो सिक्स हमने जहां लिखा था टेंस कॉलम में आएगा जीरो और वंस कॉलम में आ जाएगा एट, क्योंकि सिक्स को हम जीरो सिक्स लिखते हैं और एट को हम जीरो एट लिखते हैं। और जो दूसरी बात थी वो थी कि जहां तक, जहां पर हम किसी नंबर को लिखना खत्म करते हैं उसी कॉलम से हम अगले नंबर को लिखना शुरू करते हैं। तो ये हमारे, हमने मल्टीप्लायर के दोनों डिजिट से मल्टीप्लिकेंट के वंस डिजिट को मल्टीप्लाई कर लिया, इसलिए इसको हम अब क्या कर देंगे? क्लियर कर देंगे। अब मल्टीप्लायर के हाईएस्ट यूनिट थ्री से मल्टीप्लिकेंट जो बचा हमारा अब उसका लोएस्ट यूनिट को मल्टीप्लाई करने के बाद जो सेकंड यूनिट है उसका वो है थ्री उसको हम जो उसका टेन्स है वो थ्री है थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री से थ्री को मल्टीप्लाई किया नाइन तो थ्री के राइट साइड में जो थाउजेंड्स कॉलम है उसमें लिखेंगे ज़ीरो और हंड्रेड कॉलम में हम लिखेंगे नाइन फिर फोर से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फोर थ्री या ट्वेल्व तो अब ट्वेल्व लिखने के लिए हम हंड्रेड में लिखेंगे वन और टेंस में लिखेंगे टू तो हंड्रेड्स में वन लिखने के लिए वन सेट करना है तो वन का रूल होता है clear four set five five already set है तो फाइव का रूल लग जाएगा यहाँ पे clear five set one in left side और टेंस में हमें लिखना है यहाँ पे फोर थ्री ट्वेल्व का टू तो ये हमने थ्री और फोर से मल्टीप्लिकेंट के थ्री को मल्टीप्लाई कर लिया तो थ्री को हम क्या कर देंगे? क्लियर कर देंगे। उसके बाद अब हम मल्टीप्लायर के थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे मल्टीप्लिकेंट के फोर को। थ्री फोर जा ट्वेल्व तो ट्वेल्व का वन जो है फोर के जस्ट राइट में जो हमारा टेन थाउज़ेंड का कॉलम है, उसमें लिखेंगे वन और थाउज़ेंड के कॉलम में लिखेंगे टू। थाउज़ेंड के कॉलम पे आपकी फिंगर रहेगी क्योंकि अगला नंबर हमें यहीं से लिखना शुरू करना है। अब फोर से हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर को, फोर फोर जाता है सिक्सटीन तो उसी सेल में वन लिखा हमने और उसका जो राइट साइड का सेल है, जो हंड्रेड का सेल है, उसमें लिखा हमने सिक्स। अब हम क्या करेंगे, जो फोर है मल्टीप्लिकेंट का, उसको हमने मल्टीप्लाई कर लिया है बारी बारी दोनों नंबर से, उसको हम क्या कर देंगे, क्लियर कर देंगे। तो इस तरह से जो हमारा आंसर आया, अब हम इस आंसर का मिलान करेंगे अपने बोर्ड पे किए हुए क्वेश्चन से। तो मल्टीप्लाई करते हैं, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व का टू, वन कैरी, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन कैरी है तो हो जाएगा सेवनटीन। सेकेंड मल्टीप्लिकेशन थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व। एट जो जो दोनों प्रोडक्ट है उनको हम ऐड करेंगे। एट का एट, टू और सिक्स होता है एट, सेवन और नाइन, सिक्सटीन का सिक्स, वन कैरी, टू और वन थ्री और वन हो जाएगा फोर और वन का वन। तो इस तरह से ये हमारा आंसर आ गया one four six eight eight. तो जो आपने अबेकस पे क्वेश्चन किया था उसमें आप देखेंगे one four six eight eight और जो जितने भी हमारे डिजिट्स हैं आंसर के प्रोडक्ट के, वो सभी अपने रिस्पेक्टिव कॉलम में वंस में एट, टेंस में एट, हंड्रेड में सिक्स, थाउज़ेंड में फोर और टेन थाउज़ेंड में वन। तो आंसर आ गया fourteen thousand six hundred eighty eight. तो हमारा आंसर सही है। इसका मतलब ये हो कि हमने सही तरीके से आंसर किया है, क्वेश्चन किया है। अब मैं एक चीज आपको बता देना चाहूँगा कि बीच में जब हमने, हमारे पास आपने ध्यान दिया होगा कि हमारे पास नाइन था और नाइन में हमें वन प्लस करना था। तो नाइन में वन प्लस करने के लिए हमने क्या किया था? वन का रूल लगाया था, क्लियर फोर सेट फाइव, और फिर फाइव ऑलरेडी सेट है तो फाइव का रूल वहाँ पे हमने सेकंड रूल फाइव का अप्लाई किया था, clear five set one in left side. उसी जगह पे यदि आप सीधा नाइन में वन प्लस करने का रूल भी लगा सकते हो, जो जैसे नाइन है, नाइन में वन डायरेक्ट वन प्लस करने का जो रूल होता है होता है set one in left side and clear nine. Set one in left side और क्लियर नाइन आप ये भी उसमें कर सकते हैं। तो ये था हमारा सवाल, जिसे मैं चाहूँगा कि हम एक बार दोबारा करें ताकि अगर कहीं समझ ना आया हो तो वो क्लियर हो जाए। तो दोबारा इस सवाल को करते हैं। हमारा जो क्वेश्चन था वो है 432 मल्टीप्लाई बाय 34। वो हम सिक्स कॉलम से लिखना शुरू करेंगे, one ten hundred thousand ten thousand lakh. वहाँ से हम लैख लैख से हम लिखना शुरू करेंगे। 432 मल्टीप्लाई बाय 34, 34 को हम क्या कहाँ लिखेंगे? एक्सट्रीम लेफ्ट में जाके लिखेंगे। सबसे पहले थ्री से टू को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री टू जा सिक्स, हंड्रेड में जीरो, टेंस में सिक्स, फिर फोर टू जा एट, टेंस में जीरो, वंस में एट। अब टू को मल्टीप्लाई कर लिया, क्लियर कर देंगे। थ्री थ्री जा नाइन, थाउजेंड में जीरो और हंड्रेड में नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, हंड्रेड में वन, वन के लिए क्या करेंगे हम, वन प्लस करना है तो clear four set five, five already set है तो clear five set one in left side और टेंस में ट्वेल्व का टू। अब हमने थ्री को मल्टीप्लाई कर लिया बारी बारी दोनों डिजिट से, उसको क्लियर कर देंगे। अब फोर को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, टेन थाउजेंड में वन, थाउजेंड में टू, और फोर फोर जा सिक्सटीन, थाउजेंड में वन और हंड्रेड में सिक्स। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा वन फोर सिक्स एट एट। तो ये हमने क्वेश्चन को रिवाइज कर लिया ताकि आप इसे आसानी से कर सको। तो अब हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लिखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है six hundred seventy nine, six hundred seventy nine multiply by thirty eight. ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, six hundred seventy nine multiply by thirty eight. तो अबेकस पे हम इसे लिखेंगे six hundred thirty nine, three और टू फाइव डिजिट्स हैं, वन प्लस करेंगे उसमें सिक्स कॉलम से लिखना शुरू करेंगे, one two three four five six, six column से लिखना शुरू करेंगे, six hundred seventy nine multiply by thirty eight, multiply by thirty eight. सबसे पहले अब लोएस्ट डिजिट से, सॉरी हाईएस्ट डिजिट जो मल्टीप्लायर का है उससे मल्टीप्लिकेंट के लोएस्ट डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, उसके राइट साइड में जो मल्टीप्लिकेंट है उसके जस्ट राइट में लिखना शुरू करेंगे टू और सेवन, हंड्रेड में टू और टेंस में सेवन। फिर एट से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन को, एट नाइन जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू मतलब टेंस में सेवन और वंस में टू। तो टेंस में सेवन लिखने के लिए सेवन का रूल होता है set one in left side and clear three. Three clear करने के लिए थ्री बीड हमारे पास नहीं है तो थ्री का रूल होता है क्लियर फाइव सेट टू और वंस में हम लिखेंगे टू। नाइन को हमने मल्टीप्लाई कर लिया दोनों डिजिट से, नाइन को क्या कर देंगे हम क्लियर कर देंगे। अब थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री से सेवन जो मल्टीप्लिकेंट का टेंस यूनिट है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थाउजेंड में टू लिखा, हंड्रेड में वन, और अब एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो हंड्रेड में फाइव और टेंस में आ जाएगा सिक्स। टेंस में सिक्स का रूल होता है clear four set one in left side, तो लेफ्ट साइड में वन सेट करना है, वन सेट करने के लिए बीड हमारे पास अवेलेबल नहीं है तो वन सेट वन का रूल होता है clear four set five, five already set है तो फाइव का रूल लग जाएगा clear five set one in left side. तो ये हमारा सेकंड मल्टीप्लिकेशन हो गया। थ्री को हमने, इसमें सेवन को हमने मल्टीप्लाई कर लिया तो सेवन को क्या कर देंगे हम क्लियर कर देंगे। अब हमारे पास रह गया मल्टीप्लिकेंट का सिक्स, और सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे पहले थ्री से, थ्री सिक्स है एटीन, और इसके जस्ट राइट में हम लिखना शुरू करेंगे जो हमारा one ten hundred thousand ten thousand का कॉलम है उसमें लिखेंगे एट, और थाउजेंड में हम लिखेंगे टेन थाउजेंड में लिखा हमने वन और थाउजेंड में हम लिखेंगे एट। तो एट का रूल होता है set one in left side and clear two. Thousand में हमने एट लिखा है। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे एट से सिक्स को, एट सिक्स फोर्टी एट, तो थाउजेंड में हम लिखेंगे फोर, फोर का रूल होता है सेट फाइव क्लियर वन, और हंड्रेड में हम लिखेंगे एट। तो इस तरह से हमने मल्टीप्लाई कर लिया है सिक्स को, सिक्स को क्या कर देंगे हम रिमूव कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा two five eight zero two. तो बोर्ड पे सवाल को चेक कर लेते हैं। एट नाइन जा सेवेंटी टू सेवेंटी टू का two seven carry eight seven जा फिफ्टी सिक्स और सिक्स सेवन होता है सिक्सटी थ्री का three six carry eight six जा फोर्टी एट और सिक्स होता है फिफ्टी फोर और सेकंड मल्टीप्लिकेशन करेंगे थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन का seven two carry three seven जा ट्वेंटी वन और टू हो गए twenty three two carry three six जा एटीन और टू होता है ट्वेंटी। ऐड करेंगे दोनों को, टू का two seven three ten four three seven और वन एट फाइव का फाइव और टू का two two five eight zero two. तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन जिसका आंसर आया two five eight zero two. तो इस क्वेश्चन को हम एक बार पुनः रिपीट करना चाहेंगे ताकि अच्छे से उसका रिवीजन हो सके। तो दोबारा हम क्वेश्चन को लिखेंगे अबेकस पर, पहले अबेकस को एक बार क्लियर करके। थ्री डिजिट्स हैं मल्टीप्लिकेंट के और टू डिजिट हैं मल्टीप्लायर के हो गए फाइव। तो सिक्स कॉलम से हम लिखना शुरू करेंगे। One two three four five six column से हम लिखेंगे six seven then nine. Lakh का जो बार है कॉलम है उसमें आएगा सिक्स, टेन थाउजेंड में आ जाएगा सेवन और थाउजेंड में आ जाएगा नाइन। और मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी एट से। सबसे पहले थ्री से नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे जो मल्टीप्लायर का हाईएस्ट डिजिट है और मल्टीप्लिकेंट का लोएस्ट डिजिट है, थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन, सीधा ट्वेंटी सेवन लिख देंगे नाइन के राइट साइड में। उसके बाद थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, एट से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन को, एट नाइन सेवेंटी टू, सेवन लिखेंगे टेंस में और टू लिखेंगे वंस में। टेंस में सेवन लिखने के लिए सेवन का रूल होता है set one in left side and clear three, three clear करने के लिए क्लियर फाइव और सेट टू। अब वंस में लिखेंगे टू, नाइन को मल्टीप्लाई करिए, नाइन को क्या कर देंगे रिमूव कर देंगे या क्लियर कर देंगे। अब थ्री से मल्टीप्लिकेंट के सेकंड डिजिट सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री सेवन से ट्वेंटी वन, उसके राइट साइड में लिख देंगे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का टू थाउजेंड में आएगा और वन आएगा हंड्रेड में। अब एट सेवन से फिफ्टी सिक्स, हंड्रेड में लिखेंगे फाइव और टेंस में लिखेंगे सिक्स। सिक्स का जो रूल होता है वो होता है clear four, set one in left side. तो लेफ्ट साइड में वन सेट करने के लिए फोर में वन सेट करना है, रूल होता है clear four set five, four clear कर लिया, सेट फाइव करना है, फाइव पहले से सेट है तो फाइव का रूल लग जाएगा यहाँ पे जो होता है clear five set one in left side. तो ये हमने सेवन को मल्टीप्लाई कर लिया, सेवन को क्या कर देंगे क्लियर कर देंगे। अब थ्री से सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री सिक्स है एटीन, एटीन का वन लिखा हमने थाउजेंड टेन थाउजेंड कॉलम में और थाउजेंड में लिखेंगे हम एट, एट का रूल होता है set one in left side और क्लियर टू। थाउजेंड में एट लिखा है तो यहां से अगला नंबर लिखना शुरू करेंगे जो होगा एट से सिक्स को मल्टीप्लाई करके आ जाएगा फोर्टी एट, तो थाउजेंड लिखेंगे फोर और हंड्रेड में आएगा एट। थाउजेंड में फोर लिखने के लिए फोर का जो रूल है वो लग जाएगा सेट फाइव क्लियर वन और हंड्रेड में हम लिखेंगे एट।
अब हमने सिक्स को मल्टीप्लाई कर लिया है, बारी बारी से दोनों डिजिट से सिक्स को क्या करते हैं हम क्लियर कर देंगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा two five eight zero two. आप बोर्ड में देख सकते हैं जो हमारा आंसर है वो है twenty five thousand eight hundred two. Thousand में टेन थाउज़ेंड में टू, थाउज़ेंड में फाइव, हंड्रेड में एट, टेन्स में ज़ीरो और वंस में टू। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से जो हमने दोनों क्वेश्चंस किए, अबेकस पे किए, उसके बाद बोर्ड पे किए और एक बार कोशिश की कि हम उसको रिवाइज करें, क्योंकि जो रूल्स होते हैं हम भूल जाते हैं या जितना हम प्रैक्टिस करेंगे उतना हमें याद रहेंगे और हम उनको यूज कर पाएँगे। तो इसलिए उम्मीद करता हूं कि आप प्रैक्टिस करेंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे ताकि अच्छे से आपको समझ आ सके। तो ये दो सवाल जो थोड़ा मुश्किल थे उनको हमने करने का अभ्यास किया और एक बार रिवाइज भी किया। तो उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो देखेंगे और बार बार क्वेश्चंस को करने का प्रयास करोगे ताकि रूल्स को कैसे अप्लाई करना है और क्या-क्या रूल्स हैं, मल्टीप्लिकेशन करते हुए आपको क्या-क्या ध्यान रखना होता है, वो सब चीज आप अच्छे से समझ सकें। तो अब अगले सप्ताह फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।